गर्मी के मौसम में ठंडा ठंडा किसे मन नहीं करता पीने का, लेकिन मार्केट से ख़रीद कर पीने से अच्छा है कि आप घर पर बना कर पिएं। तो आज मैं बना रही हूँ ये bel ka sharbat. जी हाँ, सेहत के लिए तो बेहद लाजवाब चीज़ है ये, आपको ज़रूर पीना चाहिए। और घर में इसे बनाना तो इतना आसान है और पीने में आपको इतना अच्छा लगेगा कि बस मन करेगा डेली एक गिलास मिल जाए। तो इस बेल के शरबत को बनाने के लिए ना इसे इस तरीके से तोड़ा जाता है। ध्यान रखें, पका हुआ बेल खरीदें। आजकल मार्केट में ये आपको खूब मिल जाएगा। तो डेली एक तो आप ज़रूर बनाकर पिएं। तो इसको क्या करना होता है ना, इसका जो अंदर का गूदा है उसको आप चम्मच की सहायता से ना इस तरीके से निकाल लें। और इसके जो वॉल पे भी जो गूदा लगा होता है ना उसको भी अच्छे से खुरच खुरच कर हमने निकाल लेना होता है। जब हम छोटे थे ना तो ये जो अंदर का गूदा होता है ना उसको हम खा जाते थे। खाने में ये इतना अच्छा लगता है कि बच्चे तो आजकल इन सब चीज़ों को एंजॉय करते ही नहीं हैं। तो बस अच्छे से गूदा निकालने के बाद ना इसमें थोड़ा सा पानी डालें और हाथ से अच्छे से मसल लें। देखिए ये सब चीज़ें जो है ना देसी चीज़ें हैं, इसको आप हाथ से मसल कर ही बनाइएगा, मिक्सी में डालकर मत पीसिएगा, नहीं तो इसका स्वाद जो है ना एकदम ख़राब हो जाएगा। तो बस अच्छे से मसलने के बाद ना इसको हम छान लेंगे। देखिए इसका गूदा अच्छे से निकल जाए पानी के साथ। इसमें एक अच्छा तरीका ये भी है कि गूदे को ना आप पानी में भिगो कर आधे एक घंटे के लिए छोड़ दें, उसके बाद इसे मसल कर इस तरीके से छान लें। देखिए मैंने अच्छे से छान लिया है। अब क्या है, इसमें चीनी डालना है। चीनी भी हमने उतना डालना है जितना कि ज़रूरत हो। ये थोड़ा मीठा है बेल, तो मैं इसमें बस दो से तीन चम्मच ही चीनी डाली हूँ। अगर मीठापन थोड़ा कम है इस फल का तो आप चीनी की मात्रा बढ़ा सकते हैं। अब इसे फ्रिज में रखकर ठंडा कर लें या इस तरीके से आइस क्यूब्स डालें और ठंडा ठंडा इसे सर्व करें। सच मानिए पीने में इतना अच्छा लगता है कि जब आप पिएंगे ना तो बस आपका दिन बन जाएगा। तो चलिए मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, आप भी फटाफट मार्केट जाइए, ये ख़रीदिए बेल और घर में लाकर ये bel ka sharbat एंजॉय कीजिए और बच्चों को भी पिलाइए। सेहत का खजाना है ये, तो इस गर्मी में ना मतलब पूरी गर्मी आप इसे पीकर एंजॉय करें और सेहतमंद रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.